नमस्कार साथियों, आपके अपने चैनल Creating Mathematicians में आपका स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको विदित है कि मैं पीजीटी 2021 के गणित प्रश्न पत्र का विस्तृत हल इस समय दे रहा हूं। इसी कड़ी में इसका लास्ट पार्ट आज के वीडियो में होगा। इसके पहले मैं जो भी पार्ट इसके ला चुका हूं, अगर आपने उनको नहीं देखा है तो उन्हें आप अवश्य देखें, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 111। 111 में देखिए, यहाँ पर एक सेकेंड डिग्री की इक्वेशन दी गई है और कहा जा रहा है कि ये pair of straight line represent करती है ये इक्वेशन। तो हमें इनके बीच की डिस्टेंस निकालनी है। तो बीच की डिस्टेंस के लिए देखिए फार्मूला है यहाँ पर d equal to two under root g square minus a c upon a a plus b. अब ए क्या होता है, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट, बी वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट, सी जो है यहाँ पर वो ये कांस्टेंट वन हो जाएगा, और जी जो है वो एक्स वाई सॉरी एक्स के कॉफिशिएंट का आधा होता है। तो यहाँ पर टू जी एक्स होता है, तो टू जी की जगह फोर, तो जी की जगह टू आ जाएगा। तो ये सारी वैल्यूज हम यहाँ पर रख देंगे। तो देखिए यहाँ पे ये two root g square, g देखिए यहाँ पे टू है तो उसका स्क्वायर फोर हो जाएगा, माइनस ए, ए जो है वो वन है, सी भी वन है, upon a, a plus b, a की वैल्यू हमने रख दी वन, फिर वन प्लस बी देखिए वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट, ए जो है वो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट, ए वन होगा, बी टू होगा। तो इस तरीके से हम इनकी वैल्यूज रख देंगे, पूरा कैंसिलेशन करेंगे तो सॉल्व होके टू आ जाएगा। तो इस तरीके से ऑप्शन सी जो है वो हमारा यहाँ पर सही होगा। क्वेश्चन नंबर 112 दीजिए। देखिए x to the power y equal to y to the power x दिया गया है और x upon y d y by d x इसकी वैल्यू निकालनी है। तो देखिए इसको हमें लॉग लेके करना पड़ेगा, हम दोनों साइड लॉग ले लेंगे तो log x to the power y ये हमारा हो जाएगा y log x, और इधर log y to the power x तो ये x log y हो जाएगा। अब हम इसको प्रोडक्ट रूल से डिफ्रेंशिएट कर देंगे, y log x का one upon x plus log x रखा रहेगा, y का d y by d x हो जाएगा। अब ऐसे ही x रखा रहेगा, सॉरी इक्वल लेंगे अब हम यहाँ पर, x रखा रहेगा यहाँ पे, तो log y का one upon y d y by d x हो जाएगा, प्लस log y रखा रहने देंगे, x का वन हो जाएगा। अब इसमें सिंपली देखिए d y by d x वाले हम एक तरफ करके बाकी सब एक तरफ ले जाएंगे। तो इस तरीके से जब हम सॉल्व करेंगे तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ यहाँ पर, ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर d sorry y log x minus x upon y d y by d x वाले हम सब एक तरफ करके कॉमन ले लेंगे तो इतना आ जाएगा। देखिए ये x log y minus y upon x. अब यहाँ पर देखिए हमको x upon y into d y by d x की वैल्यू चाहिए, तो ये x हम उधर ऊपर ले जाएंगे, अपॉन में y रखा रहेगा, इसको इधर ट्रांसफर कर देंगे, तो ये x upon y d y by d x equal to आ जाएगा x log y minus y upon y log x minus x. तो इस तरीके से ये हमारी वैल्यू आ जाएगी। ऑप्शन बी जो है वो हमारा यहाँ पर सही होगा। क्वेश्चन नंबर 113 देखिए, यहाँ पर एक पार्टिकल कोई है, वो एक देखिए कर्व की इक्वेशन दी गई है, इसकी दिशा में चल रहा है और t equal to one पर उसके त्वरण मतलब एक्सेलरेशन का कंपोनेंट हमको i minus j plus k की डायरेक्शन में निकालना है। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो हमको ये निकालना, मतलब एक वेक्टर फॉर्म में हमको एक वेक्टर मानना पड़ेगा, sorry x i plus y j plus z k. ये हमने मान लिया कि ये कोई मूविंग वेक्टर है। Let r equal to x i y j z k is a moving vector. तो अब आर हमारे पास हो गया, तो देखिए हम d r by d t निकालेंगे, इससे हमको वेलोसिटी मिलेगी, और फिर d two r by d t square निकालेंगे, उससे हमको एक्सेलरेशन मिलेगा। और इसको हम कैसे क्या यूज करेंगे आप ये देखिएगा। हाँ, तो सबसे पहले अभी d r by d t निकालेंगे। पहले तो हमको यहाँ पर अब एक्स वाई जेड की ये वैल्यू रख देनी चाहिए। तो एक्स की वैल्यू हम रखेंगे इसमें, ये t cube minus two i cap हो जाएगा, प्लस वाई की वैल्यू रख देंगे t square plus t j cap हो जाएगा, प्लस जेड की वैल्यू इसमें रख देंगे two t plus one k cap हो जाएगा। ये वेक्टर मेथड से इसको सॉल्व करने का तरीका है। अब हम d r by d t निकालते हैं, ये इधर लिखते हैं हम, देखिए ये d r by d t निकल रहा है, इसको अब हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे विद रिस्पेक्ट टू टी, तो ये हमारा हो जाएगा three t square i cap plus ये हो जाएगा two t plus one j cap plus two k cap. With respect to t हमने इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया। अब दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d two r by d t square आ जाएगा हमारा, ये हो जाएगा six t i cap plus केवल ये टू जे बचेगा और इसका ज़ीरो हो जाएगा, इसमें टी है नहीं तो ये कांस्टेंट होगा, इसका ज़ीरो हो जाएगा। तो फाइनली हमने ये एक्सेलरेशन निकाल लिया। बट अब हमको यहाँ पर देखिए t equal to one पर निकालना है। क्वेश्चन देखिए t equal to one पर जो उसका एक्सेलरेशन है उसका भी हमें i minus j plus k की डायरेक्शन में कंपोनेंट निकालना है। तो अब हम करेंगे क्या, एक्सेलरेशन निकालेंगे at t equal to one. तो at t equal to one जो हमारा एक्सेलरेशन है d two r by d t square, देखिए इसमें टी की जगह वन रख देंगे तो ये आ जाएगा six i plus two j. अब हमें इसका कंपोनेंट निकालना है, तो कंपोनेंट के लिए देखिए हम क्या करेंगे, जैसे ये कोई हमारा जैसे कोई वेक्टर है ए और ये वेक्टर बी है, हमें इस वेक्टर का इस वेक्टर की डायरेक्शन में कंपोनेंट चाहिए, तो उसके लिए हम फार्मूला जानते हैं कि A dot B upon mod B होता है। अब सेम हमको यही काम करना है कि देखिए ये एक्सेलरेशन है, ये मान लिया हमने यहाँ पे six i cap plus two j cap, इसका हमको कंपोनेंट निकालना है i minus j plus k की डायरेक्शन में। तो इसके लिए क्या हो जाएगा, इन दोनों का जैसे डॉट प्रोडक्ट लिया गया तो इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट लेंगे, अपॉन में जो हम मॉडुलस लेंगे तो देखिए इन दोनों का हमने डॉट प्रोडक्ट ले लिया और अपॉन में मॉडुलस हमें लेना है उस वेक्टर का जिसकी डायरेक्शन में कंपोनेंट निकालना है, यानी कि हम इसका मॉडुलस लेंगे, तो इसका मॉडुलस लेंगे तो ये वन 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 रूट के अंदर आ जाएगा। बस यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि component of acceleration A in given vector, direction of given vector. तो आप ये समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमने क्या किया है। अब इसका जब हम डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो ये फोर आ जाएगा, तो इस तरीके से ये फोर बाई रूट थ्री इसका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन सी जो है वो इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 114 देखिए, v equal to x square plus y square plus z square की whole power minus one by two, ये हमको गिवन है, और x del v by d x, y del v by d x plus z del v by d x, ये किसके बराबर होगा, मतलब इसकी वैल्यू हमको निकालनी है। तो देखिए अगर इसको हम जनरल प्रोसेस अप्लाई इसमें करेंगे तो ये काफ़ी लेंदी हो जाएगा, हमें यहाँ पे तीन लेंदी डिफ्रेंसिएशन करने पड़ जाएंगे। तो हम यहाँ पर आइलर्स थ्योरम यूज़ करेंगे, उससे ये काफ़ी छोटा हो जाएगा। आपके इस पूरे प्रश्न पत्र में तीन क्वेश्चन आइलर्स थ्योरम से आए हैं, जिसमें मतलब कि आइलर्स थ्योरम यूज हो रही है। क्वेश्चन नंबर 50 और क्वेश्चन नंबर ये 114 और आगे अभी आपको एक क्वेश्चन नंबर 121 मिलेगा। इन तीन क्वेश्चंस में आइलर्स थ्योरम यूज हो रही है, जो कि पार्शियल डिफरेंशिएशन का पोर्शन है। यदि आपको ये नहीं आता है या इसके बारे में जानकारी नहीं है तो आप अगर कमेंट बॉक्स में डालेंगे तो मैं इसका वीडियो बना दूंगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो देखिए है क्या आइलर्स थ्योरम। सबसे पहले तो देखिए आइलर्स थ्योरम मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर, x del v by d x sorry del x plus y del v by del y plus z del v by del z equal to n v. V तो यहाँ पे देखिए जो फंक्शन हमको दिया गया है v, वो यही v है, और n जो है वो यहाँ पर डिग्री है। अगर v homogeneous function है तो n जो है वो उसकी डिग्री होगी आइलर्स थ्योरम में। आइलर्स थ्योरम में यहाँ पे जो फंक्शन v है वो होमोजीनियस होना चाहिए, तो n उसकी डिग्री है। अब डिग्री क्या होती है वो देखिए आप यहाँ पे, और उसको कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे कि डिग्री हम कैसे निकालें। मैं इस क्वेश्चन में पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको इसका पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आए। तो यहाँ पर देखिए हमें करना क्या चाहिए कि लैम्डा सॉरी एक्स की जगह लैम्डा एक्स, वाई की जगह लैम्डा वाई और जेड की जगह लैम्डा जेड, ये रख के सॉल्व करना चाहिए। और v जो है, यही v जो है वो हमारा लैम्डा की किसी पावर इंटू v के टर्म में अगर आ जाता है तो जो लैम्डा की पावर होगी वही डिग्री होगी। अब इस बात को मैं करके दिखा रहा हूं, आप इसको देखिए। यहाँ पर x की जगह अगर हम लैम्डा x रख दें तो ये लैम्डा स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, y की जगह लैम्डा y रख दें तो ये लैम्डा स्क्वायर वाई स्क्वायर हो जाएगा, z की जगह लैम्डा z रख दें तो ये लैम्डा स्क्वायर z square हो जाएगा की पावर माइनस वन बाई टू। ये मैं इसकी वैल्यू नहीं निकाल रहा हूँ, ये डिग्री पता करने का तरीका है। बस यहाँ पर हमको डिग्री अगर पता चल जाए, जैसे इसकी डिग्री टू है तो ये टू भी इसका आंसर हो जाएगा, बस इतना काम है यहाँ पे। तो अब हम यहाँ पे देखिए लैम्डा स्क्वायर अगर कॉमन ले लें और उसकी फिर होल पावर लैम्डा स्क्वायर अगर हम कॉमन लेके बाहर लाएंगे तो लैम्डा स्क्वायर की whole power minus one by two ये होके बाहर आएगा, ये माइनस है आगे माइनस लगा है, और अंदर देखिए हमारा जो बचेगा वो बचेगा x square plus y square plus z square और whole power minus one by two बनी रहेगी। तो अब ये यहाँ पे टू टू कैंसिल हो गया, लैम्डा की पावर माइनस वन हो जाएगा और ये जितना भी आगे आया वो देखिए वी ही है। तो इस तरीके से यही बात मैंने बोली थी कि v जो है वो लैम्डा की कुछ पावर इंटू we, मतलब फिर से यही फंक्शन आ जाए, तो जो लैम्डा की पावर होगी वही डिग्री होगी। तो यहाँ पे लैम्डा की पावर जो माइनस वन है यही जो है वो डिग्री हो गई, यानी कि n equal to minus one आ गया। तो इस तरीके से हम इसकी डिग्री पता कर लेंगे। अब यहाँ पर बस हम n की वैल्यू रख देंगे तो हमको देखिए ये x del v by del x plus y del v by del y plus z del v by del z, n की वैल्यू रख दी तो ये माइनस we आ जाएगा और यही हमारा ऑप्शन है। देखिए ऑप्शन जो सी है वो हमारा सही है यहाँ पे। तो बहुत ईजिली यहाँ पे बहुत सिंपली ये आ गया। अगर आप इसमें थोड़ी सी प्रैक्टिस होगी तो आप इसको फंक्शन को देख के ही इसकी डिग्री पता कर लेंगे। इसमें तो बहुत इजी था, ये देख के ही पता चल रहा है कि डिग्री इसकी माइनस वन होगी, बट मुझे आपको पूरा प्रोसेस बताना था, इसलिए मैंने आपको ये पूरा प्रोसेस बताया है कि कैसे हमको यहाँ पर डिग्री निकालनी चाहिए। और डिग्री अगर हमको पता है तो बस हम यहाँ पे आइलर्स थ्योरम यूज़ कर लेंगे। इसको आइलर्स थ्योरम बोलते हैं।
और ये यूज़ करके हम सीधे इसका आंसर निकाल सकते हैं। अब साथियों मैं आपको सीधे 121 नंबर क्वेश्चन बताता हूं, क्योंकि आइलर्स थ्योरम का ही है तो दोनों क्वेश्चन एक साथ हो जाएंगे तो ये आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। बाकी बीच के क्वेश्चंस मैं इसके बाद बताऊंगा। तो देखिए इसमें भी हम यहाँ पर आइलर्स थ्योरम लगाएंगे, बट यहाँ पर अभी प्रॉब्लम ये है, थोड़ा सा इसमें जो काम बढ़ जाएगा उसको आप समझिएगा कि अगर हम x की जगह लैम्डा x replace करेंगे तो देखिए ऊपर से यहाँ पर लैम्डा स्क्वायर कॉमन आएगा, y की जगह लैम्डा y replace करेंगे और नीचे से लैम्डा कॉमन आएगा तो लैम्डा जो हमारा ऊपर लैम्डा बच जाएगा। अब वो साइन इनवर्स के बाहर नहीं आ पाएगा तो आगे वो लैम्डा नहीं आ पाएगा। जैसे कि यहाँ पर इस तरीके की बात होनी चाहिए कि v square v equal to lambda square v आए या v equal to lambda cube v आए। अगर ऐसा आता है तो डिग्री टू हो जाएगी, ऐसा आता है तो डिग्री थ्री हो जाएगी। आप बात समझ चुके होंगे पिछले क्वेश्चन में। बट यहाँ पर साइन इनवर्स के आगे लैम्डा नहीं आ पाएगा, तो अब हमें कुछ और यहाँ पर वर्किंग करनी पड़ जाएगी। बाकी आइलर्स थ्योरम तो हम यूज़ करेंगे ही। तो इसके लिए हम करते क्या है, यहाँ पर इसको हम लिख लेते हैं sine u equal to x square plus y square upon x plus y, ये हम लिख सकते हैं और इसको हमने f मान लिया। अब यहाँ पर हम फंक्शन एक नया ले आए u की जगह f, तो देखिएगा क्या चेंजिंग हो जाएगी यहाँ पर। अब हम फंक्शन f को मान लेते हैं। अब हमारे पास समझिए इतना ये फंक्शन हो गया इक्वल टू ये साइन you के तो है ही है, बट यहाँ पे अभी हम इसको ट्रीटमेंट इसका कर रहे हैं। देखिए तो f equal to, अब हम यहाँ पे x की जगह लैम्डा x, तो ये lambda square x square plus y की जगह लैम्डा y, तो ये lambda square y square upon ये lambda x plus lambda y आ जाएगा। तो देखिए ऊपर से लैम्डा स्क्वायर लैम्डा कट के ये हमारा आ जाएगा lambda into x square plus y square upon x plus y. तो ये हमको जो है मिल जाएगा लैम्डा एफ। आप देखिए ये अब इस फॉर्म में आ गया f equal to lambda f, means कि इससे आप समझ पा रहे होंगे कि इसकी डिग्री जो होगी, जिसको कि हम n से शो करते हैं, वो वन होगी। तो अब आप डिग्री निकालने का तरीका समझ चुके होंगे इससे। अब यहाँ पे जो हम आइलर्स थ्योरम यूज करेंगे तो देखिए यहाँ पे आइलर्स थ्योरम का रिजल्ट क्या बनेगा, x del f हो जाएगा, क्योंकि अब फंक्शन हमारा f हो गया है u से, तो L x del f by del x plus y del f by del y equal to N u की जगह या एन वी, जैसा फंक्शन है यू होता तो एन यू लेते, एफ है तो एन एफ लेंगे। पिछले क्वेश्चन में एन वी लिया था, we function दिया गया था। अब यहाँ पे del f by del z नहीं आया है, देखिए यहाँ पर, क्योंकि है ही नहीं क्वेश्चन में जेड, जैसे पिछले में एक्स वाई जेड तीनों आए थे। अब हम इसमें यहाँ पर एफ की वैल्यू रख देते हैं। अब हमें इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। दरअसल हमको यहाँ पे ये नहीं निकालना है, अगर x del f by del x इस तरीके से निकालना होता तो सीधे एन की वैल्यू हम रख देते हैं। हमको निकालना है x del by del u by del x. आप देखिए क्वेश्चन में x del u by del x निकालना है plus y del u by del y निकालना है, तो हमको अब इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। डेल एक दो लाइन बढ़ जाएंगी बस, यहाँ पे एफ की वैल्यू हम रख देते हैं। यहाँ पे देखिए Sine u del by del x of sine u plus y del by del y of, फिर से यहाँ पे हमारा साइन यू हो जाएगा इक्वल टू एन की वैल्यू रख दी और एफ जो है वो हमारा यहाँ पर देखिए एफ जो है वो साइन यू है। ये एक्स्ट्रा काम हो गया पिछले क्वेश्चन से, इस क्वेश्चन में थोड़ी ज़्यादा वर्किंग है। अब देखिए इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो साइन यू का देखिए होगा हमारा कॉस यू, फिर यू का करेंगे तो del u by del x, y रखा रहेगा, साइन यू का फिर से कॉस यू और यू का करेंगे तो del u y, but with respect to y कर रहे हैं तो del u by del y आ जाएगा इक्वल टू साइन यू. अब देखिए हमारा कॉस यू कॉमन आके उधर चला जाएगा तो x del u by del x plus y del u by del y equal to cos upon में आ जाएगा तो इधर ये टेन you आ जाएगा। तो देखिए हमें इसकी वैल्यू निकालनी थी और ये आई टेन you के बराबर, तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो हमारा सही है। अब मुझे उम्मीद है कि आप इन दो क्वेश्चन से आइलर्स थ्योरम की वर्किंग समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर 115 देखिए, f x is equal to mod x minus one plus mod x ये दिया गया और एफ डैश वन का मान निकालना है। तो एफ डैश वन का मान हम तभी निकाल सकते हैं जब x is equal to one पर ये फंक्शन डिफरेंशिएबल हो, और x is equal to one पर ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा, क्योंकि इसका जब हम मॉड x माइनस वन का आप देखिए जब हम इसका कर्व बनाएंगे मॉड x माइनस वन का, तो यहाँ हम वन मान लेते हैं, x is equal to one यहाँ पर है, तो इसका जो हमारा कर्व बनेगा वो कुछ इस प्रकार का बनेगा। मॉड x माइनस वन का केवल मैं बात कर रहा हूँ, मॉड x का तो इधर इस तरह से होता है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए x is equal to one पर हमको कॉर्नर पॉइंट मिल रहा है, और अगर x is equal to one पर कॉर्नर पॉइंट है तो वो वहाँ पर डिफरेंशिएबल नहीं होगा, नॉट डिफरेंशिएबल होगा। तो जब डिफरेंशिएबल होगा ही नहीं तो हम उसके डेरिवेटिव की वैल्यू नहीं निकाल सकते हैं, मतलब कि एफ डैश वन जो है वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 116 पे देखिए, एक पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन दी गई है, इसका हमको सॉल्यूशन निकालना है। तो देखिए इसको हम लैग्रेंजेस सब्सिडरी इक्वेशन से इसको सॉल्व करेंगे। ये क्या कहती है इसको समझिए। यहाँ पे आप dx dy dz इनके अपॉन में यहाँ पर डेवर z बाई डेवर x का देखिए ये कॉफिशिएंट ले लिया गया है, dy के अपॉन में डेवर z बाई डेवर y इसका कॉफिशिएंट ले लिया है, या इसको del z by del y बोलते हैं, और dz के अपॉन में इधर ये जो हमारा कांस्टेंट है वो ले लिया गया है। कांस्टेंट तो इसको नहीं कहेंगे, मतलब कि जो समझ लिया कि बिना जो del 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 z by del x या del z by del y के अलावा इधर जो टर्म है समझिए वो ले लिया गया है।
अब इसमें हमने करा क्या है कि x y z as a multipliers ले लिए हैं। X y z as a multipliers मतलब इसमें हमने ऊपर नीचे देखिए एक्स का मल्टीप्लाई किया, इसमें वाई का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, इसमें ऊपर नीचे जेड का मल्टीप्लाई किया। ये इसको लैग्रेंज सब्सिडरी इक्वेशन से सॉल्व करने का मेथड है मैं जो आपको बता रहा हूँ। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए हमने रेशियोज की प्रॉपर्टी यूज़ कर ली है, इसको आपने पढ़ा भी होगा कि अगर यहाँ पर तीन रेशियो जैसे कि x upon A equal to y upon B equal to z upon C है तो ये इक्वल हो जाता है, ऊपर तीनों का सम ले लेते हैं और अपॉन में तीनों का सम ले लेते हैं। तो ये आपने पढ़ा होगा, रेशियो में प्रॉपर्टी है, तो वो अब हमने यहाँ पे अप्लाई कर दी कि ये इक्वल हो जाएंगे, ऊपर के तीनों ऐड हो गए और नीचे के तीनों ऐड हो गए। अब यहाँ पे इनका जो हम मल्टीप्लाई करेंगे फिर पूरा सॉल्व करेंगे तो ये पूरा कैंसलेशन करने पे अपॉन में जीरो आ जाएगा। तो इस तरीके से अब जीरो ये मतलब ये जो है हमारा इन तीनों के बराबर होगा, जीरो इधर कहीं भी हम इनके साथ ले जाएँ तो हमको this equal to zero मिल जाएगा। ये हमको यहाँ पर एक कंडीशन मिल गई। अब हम इसको इंटीग्रेट करते हैं, इसको इंटीग्रेट करेंगे, x का x square by two, y का y square by two, z का z square by two और इधर एक कांस्टेंट सी वन ले लेंगे। फिर यहाँ पे टू कॉमन लेके उधर सी वन की तरफ ले जाएंगे तो वो कांस्टेंट ही रहेगा, उसको मैंने सी वन ही लिख दिया। अब देखिए जो सेम यही वर्किंग जो मैंने यहाँ पर की है, ये अब हम L M N as a multipliers लेकर करेंगे। जैसे यहाँ पर हमने एक्स वाई जेड का मल्टीप्लाई करके ऐड किया, ये जो भी वर्किंग की सेम अब हम एल एम एन ले लेंगे। तो जब यहाँ पर करेंगे तो देखिए ये L D X M D Y N D Z और उसको ऐड कर देंगे। ये देखिए ये डायरेक्ट मैंने लाइन लिख दी है, पहले आप इस तरह से चाहे इसमें मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, इसमें एल का, इसमें एम का और इसमें एन का मल्टीप्लाई, जो इक्वेशन नंबर वन मैंने लैग्रेंज सब्सिडरी इक्वेशन लिखी है। अब इसमें एल एम एन का मल्टीप्लाई हो गया ऊपर नीचे, उसके बाद फिर जैसे यहाँ पर हमने इस प्रॉपर्टी को यूज़ किया था वो यूज़ कर ली, तो देखिए ऊपर एल डी एक्स ऐसे ही M D Y N D Z आ जाएगा और नीचे ऐसे ही इनमें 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 एल एम एन का मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पर फिर से ये पूरा कैंसिलेशन होकर जीरो आ जाएगा। तो देखिए L D X M D Y plus N D Z equal to zero हमको ये मिल जाएगा। अब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे तो हमारा ये एल का एल एक्स हो जाएगा, ऐसे ये एम वाई हो जाएगा with respect to Y differentiate करेंगे और विद रिस्पेक्ट टू जेड करेंगे तो एन जेड हो जाएगा इक्वल टू एक कांस्टेंट सी टू आ जाएगा। तो इस तरीके से हमको यहाँ पे दो रिजल्ट मिले, x square plus y square plus z square equal to c one और L x plus m y plus n z equal to c two. Hence required solution, जो इसका रिक्वायर्ड सोल्यूशन इस मेथड में दिया गया है वो यहाँ पर दिया गया है एफ, यहाँ पर जो हमको ये मिला है फंक्शन पहला इंटीग्रेट करके x square plus y square plus z square comma फिर दूसरा जो हमको मिला है ये L x plus m y plus n z equal to zero. तो इस तरीके से लैग्रेंजियन सब्सिडरी इक्वेशन द्वारा इसको सॉल्व कर दिया जाता है। तो इसका ऑप्शन जो यहाँ पर डी जो है वो हमारा सही है। साथियों एक बात मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आयोग ने जो इसका आंसर दिया है वो ऑप्शन सी है, बट मैंने जो सोल्यूशन इसका पढ़ा है कहीं पर, अब मुझे इतना ध्यान नहीं है, मेरे नोट्स जो हैं उनमें यहाँ पे उसका सोल्यूशन यही दिया गया है, उसके हिसाब से इसका ऑप्शन डी जो है वो सही है। बाकी हो सकता है कुछ गड़बड़ हो, क्योंकि सब किताब से ही पढ़ते हैं, मैंने भी किताब से ही इसको पढ़ा है, तो जो मैंने पढ़ा है वो आपको बता दिया है। 117 देखिए, एक इक्वेशन दी गई है h x y plus g x plus f y equal to c. ये एक पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन रेखा युग्म को निरूपित करती है। तो यहाँ पर हमको सही कंडीशन क्या दी गई है वो पता करना है। तो देखिए रेखा युग्म का जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero. हम इससे कंपेयर करके a b c f g h की वैल्यू निकाल लेंगे। उसके बाद इसका डिस्क्रिमिनेंट होता है ये, और ये इक्वल टू हमारा जीरो होगा। अगर हमारा ये जो समीकरण है वो रेखा युग्म है तो इसका डिस्क्रिमिनेंट जीरो होगा। देखिए इस तरह का समीकरण जो है वो रेखा युग्म को भी निरूपित करता है, वृत्त, परवलय, पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला, ये सबको निरूपित करता है। तो उसके लिए कुछ कंडीशंस होती हैं जिनसे कि हम ये पता कर सकते हैं कि ये इस टाइप की जो भी इक्वेशन है वो कौन सा कर्व होगी। इसके लिए मैंने बहुत अच्छा एक वीडियो बनाया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसे आप अवश्य देखें, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, उसे आप अवश्य देखें, जिसमें कि आप यहाँ पर 15 सेकंड के अंदर ही इस कर्व को देख के समझ जाएंगे कि ये कौन सा कर्व है। तो फिलहाल यहाँ पर इस फॉर्म में ये इक्वेशन जो भी दी गई है इसको हम इससे कंपेयर करेंगे तो देखिए ए जो है वो हमारा जीरो होगा, ए एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है वो यहाँ पे है नहीं, बी भी देखिए यहाँ पर हमारा जीरो हो जाएगा, और सी जो है वो यहाँ पर देखिए हमारा जो है वो माइनस सी होगा, इसको अगर हम इधर ले आएंगे तो सी जो है वो हमारा माइनस सी हो जाएगा। ऐसे ही अब एफ जी एच देखिए यहाँ पर एफ जो है वो हमारा यहाँ पर देखिए वाई के कॉफिशिएंट का आधा होता है, तो एफ यहाँ पर एफ बाई टू हो जाएगा, आप समझ पा रहे होंगे। ऐसे ही जी जो है वो जी बाई टू हो जाएगा, और एच जो है वो हमारा यहाँ पर देखिए एक्स वाई के कॉफिशिएंट का आधा है, तो यहाँ पर एच जो है एच बाई टू हो जाएगा। बस अब हमने यहाँ पर ये वैल्यूज इसके डिस्क्रिमिनेंट में रखी है और ये इक्वल टू जीरो होगा। अगर ये समीकरण जो है वो रेखा युग्म है तो इसकी वैल्यू जीरो होगी। तो ये सारी वैल्यूज मैंने यहाँ पर रख दी हैं, सॉल्व करने पर इतना आ गया F G plus C H बराबर जीरो। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी जो है वो हमारा सही है।
क्वेश्चन नंबर 118 में आते हैं। F x is equal to mod x minus five ये दिया गया है, तो कौन सा कथन सही नहीं है? आप इस पर विशेष ध्यान दीजिएगा, सही नहीं है, ये नहीं पूछा गया कि कौन सा सही है, ये गलती हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए x इक्वल टू फाइव पर ये सतत है, ये हमारा सही है। अच्छा, मैं इसका ग्राफ से ही समझाता हूँ, जैसे पीछे भी मैंने अभी एक क्वेश्चन जो था वो ग्राफ से आपको समझाया था। मॉड x माइनस, ये हम x इक्वल टू मान लेते हैं कि फाइव है, तो मॉड x माइनस फाइव इस तरह का कुछ इसका कर्व होगा ये। अब देखिए ये x इक्वल टू फाइव है, तो x इक्वल टू फाइव पर ये फंक्शन सतत है, तो देखिए पहला सही है। दूसरे में आइए देखिए लिखा है x equal to minus five पर सतत नहीं है, तो देखिए फाइव इधर लिया है तो ये माइनस फाइव इधर कहीं होगा, तो x equal to minus five पर यहाँ पर देखिए कि फंक्शन जो है वो सतत है, ये पूरा लगातार चलता चला आ रहा है, कहीं कोई ब्रेक नहीं हुआ है यहाँ पर कर्व में। जैसे कर्व में अगर कोई ब्रेक हो रहा है जहाँ पर, तो वहाँ पर डिसकॉन्टिन्यूअस होता है, असतत होता है। ऐसे ही अगर कॉर्नर पॉइंट आ जाए, जैसे यहाँ पे कॉर्नर पॉइंट आ गया तो यहाँ पे नॉट डिफरेंशिएबल होगा, ये आप समझते होंगे। अगर आपको ये नहीं क्लियर है तो आप केवल कमेंट कीजिए, मैं इस टाइप के वीडियोस, नॉलेजफुल वीडियोस जिसमें कि आप कर्व देख के समझ पाएंगे कि वो डिफरेंशिएबल है कि नहीं, कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं, वो मैं आपके लिए ज़रूर बनाऊंगा। तो यहाँ पर देखिए कि ये दिया गया है x equal to minus five पर सतत नहीं है, मतलब कॉन्टिन्यूअस नहीं है, जबकि आप कर्व में देख रहे होंगे कि यहाँ पर वो कॉन्टिन्यूअस है, तो यानी कि इसका बी पार्ट जो है वो सही नहीं है, तो इसका आंसर जो है वो इसका बी पार्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 119 में आते हैं। एक अवकल समीकरण आपको दिया गया है यहाँ पर k d two y by d x two equal to one plus d y by d x का होल स्क्वायर की whole power three by two. हमें इसकी ऑर्डर और डिग्री बतानी है। तो देखिए यहाँ पे लोग गलती क्या करते हैं इसको समझिएगा, इसका सीधे ऑर्डर बोल देते हैं कि यहाँ पे ऑर्डर टू है और डिग्री वन है। देखने में आपको ऐसा लग रहा होगा, बट आपको ये नहीं करना है। होना क्या चाहिए कि ये जो भी डिफरेंशियल इक्वेशन है इसमें पावर अपॉन में टू अपॉन में थ्री अपॉन में फोर या रूट सर्ट्स जिनको बोलते हैं वो नहीं होनी चाहिए, उनको हमें पहले हटाना चाहिए। तो पहले हम इस पूरे का होल स्क्वायर करेंगे, इस पूरे का होल स्क्वायर करेंगे तो देखिए क्या आ जाएगा, ये हमारा के स्क्वायर, इधर ये आ जाएगा d two y by d x two का होल स्क्वायर आ जाएगा, और इधर ये one plus d y by d x का होल स्क्वायर की होल पावर यहाँ पर थ्री हो जाएगी। तो हमने जो स्क्वायर किया इससे ये जो अपॉन का टर्म टू था ये हट गया, ये नहीं होने चाहिए डिफरेंशियल इक्वेशन में। अब हम इसकी ऑर्डर और डिग्री बताएंगे। तो यहाँ पे इसकी ऑर्डर जो है वो देखिए टू हो जाएगी और डिग्री जो है वो, वो भी टू हो जाएगी। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो हमारा सही होगा।
क्वेश्चन नंबर 120 देखिए कि कोई कर्व है y equal to F x, इसके बिंदु ए बी पर अभिलंब धनात्मक एक्स से थ्री पाई बाई फोर कोण बनाता है, मतलब 135 डिग्री का कोण बनाता है। तो अभिलंब के लिए कहा गया है, तो अभिलंब की जो स्लोप हो जाएगी, नॉर्मल की स्लोप, उसको हम एम एन से शो कर देते हैं। तो देखिए ये हो जाएगी tan three pi by four यानी कि टेन वन थर्टी फाइव, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। इससे हम टेंजेंट की स्लोप निकाल लेंगे एम टी। टेंजेंट की स्लोप को हम एम टी से शो कर रहे हैं, तो ये आप जानते होंगे रेसिप्रोकल हो जाता है और साइन चेंज हो जाता है, तो ये हमारी आ जाएगी प्लस वन। अब इसके लिए देखिए बस हमको ये जानकारी होनी चाहिए कि ये जो एफ डैश ए जो है वो टेंजेंट की स्लोप के ही इक्वल होता है। एफ डैश ए जो होता है वो टेंजेंट की जो स्लोप होती है उसके इक्वल होता है। ये टेंजेंट नॉर्मल में आपने पढ़ा होगा, तो ये इक्वल टू वन हो जाएगा। तो इस तरीके से इसका ऑप्शन ए जो है वो हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 121, मैं आपको आइलर्स थ्योरम का जो था वो पहले ही उसके साथ ही पीछे एक क्वेश्चन था उसके साथ बता चुका हूँ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, देखिए 123, यहाँ पे y इक्वल टू हमको दिया गया है cos three cos inverse x। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, ये मैंने पहले ही से सॉल्व कर दिया है। तो थ्री cos इनवर्स एक्स का हमने फार्मूला लगा लिया, cos inverse four x cube minus three x, cos inverse cos ये हट जाएगा हमारा, इतना बचेगा four x cube minus three x. अब हम बस इसको यहाँ पर तीन बार डिफ्रेंशिएट करेंगे। देखिए d y by d x निकाला, d two y by d x two बहुत ईजिली आ जाएगा, ये d three y by d x three equal to twenty four आ जाएगा। ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर 124 में आते हैं, इसका सीधे हमको आंसर यहाँ पर लिखना है। देखिए ये ग्रुप थ्योरी में एक थ्योरम है जिसका कि स्टेटमेंट सीधे सीधे यहाँ पर क्वेश्चन में दिया गया है कि a non commutative group has at least six elements. ये इसका स्टेटमेंट है इस थ्योरम का। आपको ये थ्योरम्स इनके स्टेटमेंट लर्न होने चाहिए। इनकी प्रूविंग की यहाँ पे ऐसे एग्जाम्स में जहाँ एमसीक्यूज आते हैं वहाँ पे इनकी प्रूविंग्स की जानकारी होना कोई ज़रूरी नहीं है, बस आपको इनके स्टेटमेंट लर्न होने चाहिए। तो सीधा सीधा स्टेटमेंट है यहाँ पे कि एक समूह जो कि क्रम विनिमेयी नहीं है उसमें कम से कम छः अवयव होते हैं या छः अवयव होने चाहिए। तो इसका आंसर जो है वो डी होगा, यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है। लास्ट क्वेश्चन 125 पर आते हैं। एक हाइपरबोला दिया गया है, देखिए two x square minus three y square equal to six. इसके बिंदु माइनस दो माइनस एक पर खींची गई स्पर्श रेखाओं का समीकरण हमको निकालना है। तो देखिए इसके लिए ये तो फार्मूला होता है y equal to m x plus root a square m square minus b square. A square b square निकालने के लिए हमने इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट किया, सिक्स से पूरे में डिवाइड कर दिया तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म आ गई इसकी। ए स्क्वायर देखिए थ्री है और बी स्क्वायर जो है वो हमारा टू है। ये हम इसमें यहाँ पर रख देते हैं और फिर सॉल्व करके एम की वैल्यू आएगी वो उठा के हम इसमें रख देंगे तो इक्वेशन आ जाएगी। तो ये हमको मिल जाएगा M x plus root three m square minus b square two. अब हम यहाँ पर रूट वाला एक तरफ करके बाकी इसका स्क्वायर कर देंगे, सॉरी अभी नहीं, यहाँ पर अब हम यहाँ पर इस पॉइंट से इसको पहले सेटिस्फाई कराएंगे। देखिए यहाँ पे minus two comma minus one पे है, तो इसको हम सेटिस्फाई कराएंगे पहले minus two comma minus one, इससे हम इसको सेटिस्फाई करा देंगे। y की जगह ये हमारा आ जाएगा माइनस वन और x की जगह माइनस टू, तो ये माइनस का टू एम आ जाएगा plus under root three m square minus two. अब यहाँ पे देखिए रूट वाला हमने एक तरफ ले लिया ये, और ये उधर उठा के उधर ले गए, तो इस तरीके से ये हमारा आ जाएगा वन माइनस टू एम। अब हम ये दोनों ओर का स्क्वायर कर देंगे, तो इसको सॉल्व करके देखिए m में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है, वो मैं सीधे लिख देता हूँ m square minus four m plus three. इस तरह के कैलकुलेशन मैं यहाँ पे करके आपका समय नहीं बर्बाद करूँगा। इससे m की वैल्यू हमको मिल जाएगी वन और थ्री। देखिए m की वैल्यू वन और थ्री आ गई। अब हम यहाँ पर ये जो हमने इक्वेशन मानी थी इसमें हम एक बार m की वैल्यू देखिए वन रख देंगे और एक बार m की वैल्यू हम जो है वो थ्री रख देंगे। तो m की वैल्यू देखिए यहाँ पर वन रखने पर क्या आ जाएगा, इसमें रख देंगे यहाँ पर ये, तो y इक्वल टू एम की वैल्यू रखी हमने वन, तो x, और यहाँ पर जब वन रखेंगे तो देखिए थ्री माइनस टू, तो ये x प्लस वन, एक आंसर हमारा ये आ जाएगा। इससे x माइनस वाई, सॉरी यहाँ पर एक मिनट x प्लस वन आ रहा है, हाँ तो ठीक है, ये x minus y plus one equal to zero, एक आंसर देखिए हमको ये मिल गया। अब हम m इक्वल टू ऐसे ही इसमें यहाँ पर फिर से इसी में हम थ्री रख देंगे तो आंसर हमारा आ जाएगा, मैं सीधे लिख देता हूँ, आंसर आ जाएगा three x minus y plus five equal to zero, तो ये हमारा दूसरा आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से आप मैच कीजिए, यहाँ पर ऑप्शन जो है हमारा डी जो है वो सही है। साथियों इस तरीके से मैंने यहाँ पर पूरे प्रश्न पत्र का हल कंप्लीट कर दिया है। एक दो क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन जिसमें मुझे डाउट था उनका सॉल्यूशंस मैंने नहीं दिया है। यहाँ पर मैं कुछ भी गलत सॉल्यूशन यहाँ पर नहीं देना चाहता था। तो साथियों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और आपको जो भी आपकी डिमांड हो कि आपको ये चैप्टर, इस तरह का कोई भी चैप्टर, कोई भी टॉपिक पढ़ना है तो उसका वीडियो मैं अवश्य आपके लिए बनाऊंगा। साथियों अगर आपको वीडियो नॉलेजफुल लगा हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए।